Welcome back. आप देख रहे हैं Siyasat Mana Hay, हमारे साथ हैं Nazir Naji साहब। सर, अगर अब ये फ़ौज की तरफ आएँ, आप एंटी इस्टेब्लिशमेंट अगर अब Nawaz Sharif साहब को हम थोड़ी देर के लिए समझ लेते हैं तो वो एंटी जनरल भी हैं और उनकी पार्टी की तरफ से, उनके चीफ स्पोक्स पर्सन से, चीफ विप की तरफ से एक अजीब गरीब स्टेटमेंट आई जो कि शायद एक नज़रिए को वो वो शायद गलती भी हो, शायद वो अपनी बातें वापस ले लें। चौधरी निसार साहब की मिलिट्री लिंक्स जो हैं वो काफ़ी पुरानी और काफ़ी सीनियर हैं, ये शायद स्टेटमेंट रॉन्गली वर्डेड है या मिस इंटरप्रेटेड है, खुदा करे, क्योंकि वरना काफ़ी कंफ्यूजिंग है। लेकिन सर ये जो फिर एक प्रेमिस खड़ा होता है कि हमारी फ़ौज के अंदर 1979 के बाद से जो रिक्रूटेड लोग हैं वो लोग जूनियर कैडेट्स के अंदर, और क्योंकि उन्होंने पूरा तालिबान का सा, सारी हमारी इनकलकेशन देखी, सारी हमारी फंडिंग देखी, सारी अमेरिकन मनी, अमेरिकन वेपनरी देखी, सऊदी पैसा देखा, और उसके बाद वो काफ़ी करीब हो गए अपने उन क्रिएशन से जिनको पीर भाई का एक स्टेटमेंट होता था मिलिट्री में कि जी ये हमारी मिलिट्री में तो नहीं है लेकिन ये हमारे साथ साथ हैं, वो मुजाहिदीन होते थे, वो फ्रीडम फाइटर्स होते थे, आज वो सर का दर्द हैं। तो सर आपके ख्याल में हमारे अब फ़ौज के अंदर एक पूरी सतह ऐसी है निचले दर्जे की जो कि ऐसे ऑफिसर्स हैं जिनका नज़र जिनके नज़रियात हमारे सीनियर ऑफिसर्स के साथ जुड़ते नहीं हैं?
देखिए जी, इसमें उन बेचारों का कसूर नहीं है, ये बदनसीबी है हमारी कि ज़ियाउल हक जैसे जो लोग थे जिनको कोई शऊर ही नहीं था, जिनको अपने ज़माने के बारे में कोई इल्म नहीं था, जो इक़्तिदार के भूखे थे, उन्होंने अमेरिका नवाजी में pakistan की फ़ौज को इस मुश्किल में डाला। वो जब सोवियत यूनियन का अफ़गानिस्तान पे कब्ज़ा हुआ है तो ज़ियाउल हक उस वक्त तक अपने कदम नहीं जमा पाए थे और अमेरिका की तरफ से उन्हें कोई मदद नहीं मिल रही थी। हालांकि उन्होंने मदद मांगी जब तो उन्हें कहा गया कि ये 200 मिलियन डॉलर आप ले लें, और उस पर उन्होंने कहा कि ये मूंगफली है, मुझे तो ज़्यादा चाहिए। और आखिरकार रेगन साहब तशरीफ़ ले आए, रिपब्लिकन पार्टी, और उन्होंने आकर इनको वो मदद भी फ़राहम कर दी और इन्होंने उनको जहाद फ़राहम किया। ये था वो पहला मरहला जब पाकिस्तानी फ़ौज को इस गंदे रास्ते पर, इस तबाही के रास्ते पर चलना पड़ा। वो ऐसे चलना पड़ा कि जब आप हाजिर सर्विस मेजर्स को, हाजिर सर्विस जूनियर ऑफिसर्स को, उनको आप ऐसे लोगों के साथ शामिल करेंगे जो मज़हब के नाम पर एक गुरीला वार लड़ रहे हों और फनेटिज्म उनका अरब जो सऊदी अरब का जो मसलक, उस मसलक के लोगों की वहाँ क़यादत हो और उनके साथ इंटरेक्शन हो, तो ये मुमकिन नहीं है कि आप एक दूसरे को मुतासिर करने से रोक सकें। ये अमल जारी रहा। पाकिस्तानी फ़ौज उन्हें फ़ौजी तरबियत देती रही और वो पाकिस्तानी फ़ौज के जो भी ऑफिसर्स उनके साथ इंटरेक्शन में मसरूफ़ थे, उनको नज़रियाती तौर पर मुतासर कर गए, उनको मौलवी बना गए, उनमें एक्सट्रीमिज़्म डाल गए। वो जो था वो फिर आखिर असर उधर भी आना था। आसानी से ये काम यूँ हो गया कि अमेरिका को उस वक्त जिहादियों की ज़रूरत थी, वो भी उनका सरपरस्त बन गया। हुकूमत को ज़रूरत थी ज़ियाउल हक की, वो भी उनका सरपरस्त बन गया। जब सरकारी पॉलिसी भी ये होगी कि मज़हब के नाम पे हमने लड़ना है, धरना है, मरना है, जब अमेरिका की सरपरस्ती भी मिल गई कि आपने मज़हब के नाम पे ये करना है, एक्सट्रीमिज्म के नाम पे आपने ये ये फ़राइज़ अंजाम देना है, तो उनके काम तो हो गए। सोवियत यूनियन तो हार गया, ज़ियाउल हक की हुकूमत तो चल गई, मजबूत हो गई, लेकिन पाकिस्तानी फ़ौज की जड़ों में जो दीमक लग गई वो ये थी कि अब इस फ़ौज के पास पर्पज़ कोई नहीं रह गया। पहले ये फ़ौज तामीर हुई थी, तश्कील पाई थी भारतीय जारहियत का मुकाबला करने के लिए, पहले ये फ़ौज थी सरहदों की हिफाजत के लिए, लेकिन याह्या खां के ज़माने में शेर अली खां ने आके जब वो नज़रिया pakistan तख्लीक किया बैठकर अपने चंद सरकारी दानिश्वरों के साथ, और उस नज़रिया pakistan को फ़ौज के अंदर फैलाया और उन रासिख किया उनके जहनों में, तो फ़ौज जो कि बनाई जाती है सरहदों की हिफाजत के लिए, उस फ़ौज में कन्फ्यूजन पैदा कर दिया कि हम तो इस्लाम की फ़ौज हैं। अब इस्लाम की फ़ौज कहाँ कहाँ, इस्लाम की सरहदें कहाँ फिर? फिर तो ये वो बेचारे लड़ते हैं सरहदों के लिए, आप कहते हैं आप इस्लाम के लिए लड़ें, इस्लाम के लिए कहाँ कहाँ लड़ेंगे जाके फिर वो? तो एक ऐसा कन्फ्यूजन पैदा कर दिया है कि हमारा जो वही वही तो है।
और किसके इस्लाम के लिए लड़ेंगे?
मैं, आप देखें ना खुद इसके अंदर से कितनी कंट्राडिक्शन पे कंट्राडिक्शन निकलेगी। हत्ता कि अब मैं ज़्यादा बताना नहीं चाह रहा, लेकिन आपको मालूम होगा कि अब जो टेररिस्टों के ख़िलाफ़ हम लड़ रहे हैं, हमें अब मुहाज़ पर जाने वालों के ये मालूम करना पड़ता है कि वो उसका मसला क्या है, उसका फ़िरका क्या है, उसका ये ऐसी तकलीफ़ बातें हैं कि इनको मैं ज़्यादा खोलूँगा तो ज़्यादा तकलीफ़ हो जाएंगी। इसलिए मैं सिर्फ इशारे पे ये ख़त्म करना चाहता हूँ कि जब आप किसी फ़ौज को मज़हब की तरफ लाएंगे तो मज़हब मज़ाहब में तो बेशुमार अकीदे और बेशुमार मसालिक होते हैं, एक जगह नहीं हर जगह होते हैं। तो इस चीज़ से निकल के एक जो चीज़ काबिल इत्तेफाक होती है, जिस पर जिस पर तमाम अवाम मुत्तफ़िक होते हैं, वो होता है डिफेंस, मुल्क का दिफा। मुल्क के दिफा से निकाल कर आपने उसको नज़रिया pakistan की सरहदों पे डाल दिया, आपने उसको इस्लाम पे डाल दिया, तो अब उसके लिए ये दुश्मन की पहचान मुश्किल हो गई है। वहाँ आपको मालूम है हमारे बेशुमार ऐसे सिपाही और ऑफिसर हैं जो टेररिस्टों में गोली नहीं चलाते, उनको समझ नहीं आती कि हमें हमें इनसे क्यों लड़ाया जा रहा है, और उनका कसूर नहीं है। ये जो मौलवी हमने फ़ौज में दाखिल किए, ये किसने किए? उन्होंने तो नहीं किए बेचारों ने, वो तो नहीं गए थे मौलवियों को बुलाने, उनकी कमांड ने किए थे, अमेरिका ने किए थे।
वो हमारा तब, हम, हमारी फ़ौज का जो किरदार था, दिफाई किरदार, उस पर बहुत बुरी तरह से असरअंदाज हुई है चीज़।
नज़ीर साहब, इंडिया, आप कहते हैं इंडिया के ख़िलाफ़, भारत के ख़िलाफ़ हमें बचाने के लिए ये आर्मी तश्कील पाई थी। आज जो है वो प्रिंसिपल्स थोड़े और भी हैं, इस्लाम का नाम रोशन करने के लिए भी ये आर्मी काम करती है, जंग टेररिज्म के ख़िलाफ़ भी ये आर्मी काम करती है, इस्लामिक वर्ल्ड की आर्मी भी ये अपने आप को सोचती है या सोचवाया जाता है ऐसे। सर, लेकिन आपके ख्याल में ये जो शुरू के जो शुरू का सीड था वो भी क्या अब दुरुस्त है कि जी इंडिया के ख़िलाफ़ हमें पाँच लाख स्ट्रॉन्ग आर्मी चाहिए आज भी?
देखिए जी, शुरू इस तरह से हुआ है कि जैसे ही pakistan कायम हुआ, वो जो रियासतों के बारे में एक फ़ैसला हुआ था, बेशक वो कांग्रेस की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुआ था, क्योंकि ये तो हमारा था। आपको मालूम होगा कि ये मुस्लिम लीग की प्रपोज़ल थी कि जो सरहदी रियासतें हैं, यानी जो दोनों pakistan, जिनकी सरहदी pakistan और भारत से दोनों से मिलती हों, इसका फ़ैसला कैसे किया जाए। कांग्रेस की तजवीज़ ये थी कि इसका फ़ैसला उन रियासतों के अवाम पर छोड़ दिया जाए और अवाम की अक्सरियत जिस मुल्क के साथ शामिल होने का फ़ैसला करेगी वो उसके साथ चली जाएंगी। अब न, हुआ क्या कि बहावलपुर तो हुक्मरान मुसलमान था और अवाम भी मुसलमान थे अक्सरियत, वो तो आ गई खामोशी से। कश्मीर में झगड़ा ये पड़ गया कि कश्मीर में अक्सरियत मुसलमान थी, हुक्मरान हिंदू था। अब हुक्मरान को ही उन्होंने घेर लिया इंडिया ने कि आप हमारे साथ इलाज करें, तो झगड़ा ये पड़ गया। हम ये कहते थे कि अक्सरियत मुसलमानों की है, उनकी तरफ फैसला होना चाहिए, और वो ये कहते थे हुक्मरानों को ये हक मिला हुआ, वो हमारे साथ आ गए हैं। जबकि ये मुतनाज़ आज तक है कि महाराजा जो कश्मीर का था उसने इल्हाक किया था इंडिया के साथ या नहीं किया था, लेकिन अब ताकत के बल पे इंडिया ये पोजीशन लेकर बैठा हुआ है। अच्छा, जब ये झगड़ा पड़ा और कश्मीर की जंग हुई तो फिर हमें ख्याल आया कि हमें जो क़ायद आज़म का तसव्वुर था वो तो ये था कि हम पुरअमन तरीके से रहेंगे, भाइयों की तरह रहेंगे, अच्छे हमसायों की तरह रहेंगे। लेकिन जब कश्मीर की जंग हुई तो आपको याद होगा कि उस दौरान pakistan की सरहदों पर भी भारत की फ़ौज का इर्तकाज़ हो गया था, जमा कर दी गई थी, जिस पर लियाकत अली खान को मुक्का दिखाना पड़ा। लेकिन उस वक्त हम इस पोजीशन में नहीं थे, हमारी दिफाई जो कुव्वत थी बहुत कमज़ोर थी, हमारी फ़ौज बहुत सारी तो अभी इंडिया से इधर भी नहीं आई थी। वो था मौका जिस पर pakistan को फ़ैसला करना पड़ा कि हमें अपनी दिफाई कुव्वत तैयार किए बगैर हम जस्टिस के साथ इंडिया इंडिया से जस्टिस हासिल नहीं कर सकेंगे। लेकिन वो दिफाई कुव्वत थी, कोई जारहाना कुव्वत तैयार करने का हमारा कोई इरादा नहीं था, ना हम कोई ज़मीन का किसी हिस्से पर कब्ज़ा करना चाहते थे। उसके बाद खैर जो फ़ौजी हुकूमत आ गई उसने तो इसको फिर इसको इंडिया दुश्मनी को अपना रोज़गार बना लिया। उसके बाद फिर चल सो चले। अब भी हम कभी ना कभी हमें ये मसला तो हल करना होगा, कोई मसला मुसलसल जंग के ज़रिए तो हल होता नहीं है, तो फाइनली तो हमें जाना पड़ेगा। मगर अब उसकी राह में इस दूसरी रुकावटें खड़ी हो गई हैं। एक नया तसव्वुर आ गया है, वो ये है कि हम नॉन स्टेट एक्टर्स को भी अपने दिफा का हिस्सा बना के बैठ गए हैं। तो हमारी फ़ौज में बहुत से लोग ऐसे पाए जाते हैं जिनका ख्याल है कि ये जो टेररिस्ट हैं, ये जो दहशतगर्द हैं, इन्हें हमें एक वेपन के तौर पे इस्तेमाल करना चाहिए अगेंस्ट इंडिया। इसलिए वो वो जो उनसर है,
क्योंकि बनाए ऐसे था सर लश्कर तैयबा और ये जो पूरी जो जमात दावा सारे इल्ज़ाम है वो यही है ना कि पहले ये आर्मी के विंग के अंडर थे, आज ये आर्मी के ख़िलाफ़ आर्मी की हिमायत या आर्मी के लोअर ऑफिसर्स या चंद रेनेगेट्स की हिमायत के साथ काम कर रहे हैं, इसीलिए कामयाब हो जाते हैं P N S Mehran type operations में।
जी जी मैंने अर्ज़ किया कि ये ज़हन हमारे यहाँ मौजूद है कि इनकी सरपरस्ती की जाए, ये हमारे इत्तेहादी हैं, इनके साथ मिल के चलना चाहिए और इन्हें इंडिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना चाहिए।
ये इसीलिए तो स्टार्ट हुआ था सर।
ये ख्याल पाया जाता है हमारे यहाँ।
नाजी साहब, ये ख्याल पाया जाता है, आज भी पाया जाता है। इसके बाद कि अगर लश्कर तैयबा जो है वो पंजाब तालिबान के अंदर या फिर जो इंटरनल टेरर सिचुएशन है उसके बाद भी आप समझते हैं कि ये ख्याल सीनियर ऑफिसर्स के अंदर पाया जा सकता है?
पूरी इस्टेब्लिशमेंट जी, चंद ऑफिसर्स की बात मैं नहीं कर रहा, ये तो लश्कर तैयबा और दूसरे इस तरह के जो जैश मोहम्मद वगैरह हैं, इनको आज भी पैटर्नेज मिल रही है। इनके लिए तो यूएन भी जो कुछ कह रही है, हम हमारी को मानने को तैयार नहीं है। ये लोग आज भी शेल्टर में हैं, ये लोग आज भी इनको रियासत का तहफ़्फ़ुज़ हासिल है।
सही। और लश्कर तैयबा की जो लिंक्स सलीम शहजाद साहब लिखते हैं कि अगर अलकायदा से हैं या अलकायदा अगर मैन कर रहा है और तालिबान जो है तहरीक तालिबान pakistan को क्रिएट करने वाले अलकायदा थे और वो बग़ैर इंस्ट्रक्शन के, बग़ैर किसी बग़ैर पूछने के वो कोई काम करते नहीं हैं, और असली जिसको हम सत्तर अस्सी समझते थे अलकायदा फाइटर्स, वो इन एक्चुअलिटी अब हिमायत अगर आप देख लें तो कई हज़ार हैं। तो आप इस इस वाली थियरी को बाय करते हैं?
जी, थ्योरी नहीं है, ये फैक्ट है जी। आप देखिए, जब किसी भी मुहाज़ जंग पर लड़ने वालों को इकट्ठा करते हैं तो अफ़गानिस्तान की जिस जंग को आप जहाद कहते थे, वो जहाद लड़ने के लिए आपके ये लोग भी गए थे जो मकबूजा कश्मीर जाते थे, वो अफ़गानिस्तान भी चले गए। वो सारे के सारे ग्रुप जो फ़िरका परस्त थे, जो टेररिस्ट थे, वो भी उनमें चले गए। तो उनमें बाहमी राब्ते हुए। और एक बात याद रखिए कि जो जंगजू ग्रुप बरसर अमल होते हैं, वो जहाँ जहाँ रियासती ढांचा है उसको तहोबाला कर देते हैं, वहाँ पर ला फिर उनका अपना हो जाता है। हमारे यहाँ भी हमारे जो फाटा के बेस्टर जो एजेंसियाँ हैं, उनमें उनका कानून नाफिज हो चुका है, वो उस पर अमल दरामद करते हैं। वहाँ pakistan की अथॉरिटी नहीं रहेगी हुई। अफ़गानिस्तान के तो बड़े हिस्से पे उनकी अथॉरिटी नहीं थी। तालिबान के ज़माने में तो पूरा अफ़गानिस्तान ही इनके जंगजू इनके जंगजू का बेचारा हदफ बना हुआ था, मैदान जंग बना हुआ था। अब हमारा फाटा और अफ़गानिस्तान के बहुत से हिस्से मैदान जंग बने हुए हैं।
वहाँ पर ये जिसके साथ चाहे मिलें, जिसका चाहे इत्तेहादी बने और जिसके नज़रियात चाहे कबूल करें, तो अलकायदा से ये अलग नहीं हुए। अलकायदा भी इनके साथ थी, ये भी अलकायदा के साथ थे। ये एक दूसरे को तक़वियत पहुँचाते रहे हैं, एक दूसरे को फ़ायदा पहुँचाते रहे हैं, एक दूसरे का तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करते रहे हैं, एक दूसरे के साथ मिल के लड़ते रहे हैं। तो ये रिश्ते एकदम नहीं टूटा करते, ये तो बरकरार हैं।
Nazir Naji साहब, क्या देखते हैं फ्यूचर आप? What do you see as the future of Pakistan?
कयास, बहुत बड़ा कयास, क्योंकि हमारे यहाँ किसी चीज़ पर भी इत्तेफाक राय नहीं है।
मुस्तकबिल क्या है?
एक डिफेंस का तसव्वुर था हमारा, वो याह्या खान नज़रिया pakistan और इस्लाम की फ़ौज बना के, वो भी ज़ियाउल हक ने बाद में उसको बहुत तबाह बर्बाद करके रख दिया है। अब हम एक कंफ्यूज्ड नेशन हैं, हमें ये पता नहीं हमारा दुश्मन कौन है, हम निशानदेही नहीं कर पा रहे, हमें ये पता ही नहीं कि हमें किससे लड़ना है और किसके साथ चलना है। हम आज भी हम अब कह रहे हैं कि हम अमेरिका को भी ललकारेंगे। अमेरिका तो खैर आपकी ललकार से क्या डरेगा, अमेरिका के अपने कुछ मफादात हैं जिनके तहत वो वो एक सुपर पावर है जी, उसका तो सीधा साधा तरीका है जिससे जितना काम जिस तरीके से लिया जा सके ले लो। अगर आप दुश्मनी बनते दुश्मन बनते रहे, अमेरिका के जो इकनॉमिक जो उसकी एड है और जो असला में उसकी सुपीरियॉरिटी है, उससे तो महरूम होना आप कभी पसंद नहीं करेंगे, क्योंकि आप जो जिस इंडिया सेंट्रिक होके बैठे हुए हैं, आपने उनसे लड़ना ज़रूर है, लड़ाई की तैयारी ज़रूर रखनी है, उसके लिए आप असला कहाँ से लेंगे? वो तो आपको वहीं से लेंगे, वहीं से मिलेगा। दूसरी बात यह है कि इंडिया की नेवी जो है वो इतनी ज़बरदस्त ताकत हासिल कर चुकी है कि अब आप उसकी मज़ाहमत नहीं कर पाएंगे। अब आपको अपने डिफेंस के लिए, ख़ास तौर पे समुद्री दिफा के लिए, आपको अमेरिकन नेवी की प्रैक्टिकल जो है मदद हासिल चाहिए होनी चाहिए। ये आपको तहफ़्फ़ुज़ हासिल होना चाहिए, आपको तायीद हासिल होनी चाहिए।
अगर आपने हिंदुस्तान को दुश्मन बनाना है,
जी क्या फर्म
अगर आपने हिंदुस्तान को दुश्मन ही तसव्वुर करना है,
अगर ये तो मैं तो पहले कर रहा हूँ, अगर इस माइंडसेट के साथ आपको चलना है तो फिर आप अमेरिका से कैसे लड़ेंगे? ये जो हमारे लोग कहते हैं चीन के चीन की मदद ले लेंगे, चीन चीन के तो अपने कमांडर इन चीफ ने कुछ दिन पहले कहा है कि हम तो 20 साल पीछे अमेरिका से दिफाई ताकत के एतबार से।
सही नहीं सर, Nazir Naji साहब, ये सिर्फ दिफाई ताकत की बात नहीं है। चीन ने फिर कल भी कहा है कि हम इंडिया अपना मेजर ट्रेड पार्टनर बनाना चाहते हैं। चाइना को आप क्या समझते हैं कि वो हमारी दिफा के लिए कोई बड़े भाई की तरह आ जाएगा? ये तो काफ़ी सिली बातें होती हैं, ये सियासी नारे होते हैं।
एग्जैक्टली ये ये सियासी नहीं जी, सियासी नहीं, ये बेवकूफ़ी और खुद फरेबी के नारे होते हैं।
इसके अंदर चाइनीज़ अपने मफाद देखेंगे, अमेरिकन अपने मफाद देख रहे हैं।
हम तसव्वुर कर लेते हैं चीन हमारा हमारा साथी बन जाएगा। गलतियां हम करें, तबाही की तरफ हम जाएं, कुएं में हम कूदें और फिर कहें चीन हमें आगे बचाएगा। इंडिया से दुश्मनी हम करके बैठ जाएं, चीन हमारी खातिर उससे लड़ेगा, वो क्यों लड़ेगा जी?
नाजी साहब, अगर जाते जाते हमारे पास मिनट डेढ़ मिनट रह गया है, आपने केओस कहा कि अगर हम इस सिमत में चलते रहे तो केओस है सामने, लेकिन सर करेक्टिव मेजर्स आप समझते हैं कि हो रहे हैं, और अगर हो रहे हैं तो फिर वो करेक्टिव मेजर्स क्या हैं?
अभी तो नहीं हो रहे जी बिल्कुल।
करेक्टिव मेजर्स के बजाय बल्कि ये हो रहा है कि हम जिन मसाइल से दो चार हैं उन्हें हल करने के लिए हम जो कोशिश करते हैं वो कोशिश मज़ीद मसाइल पैदा कर रही है। जो हल हम निकालते हैं वो हल मौजूद जो मौजूद जिस मसले के लिए निकलता है उससे ज़्यादा और पेचीदगी लेकर आ जाता है। एक गुच्छा है जो हम सुलझा, डोर है, जैसे हम जितना सुलझाते हैं उतनी उलझती चली जा रही है, और ये हर शोबे में हो रहा है।
नाजी साहब, आप बलूचिस्तान पॉलिसी को कैसे समझते हैं?
कोई पॉलिसी ही नहीं है, वो तो हमने हालात के रहमो करम पे छोड़ रखा है बलूचिस्तान को।
नाजी साहब, you see no hope, no future, no nothing but chaos. आप बस that's simply your line.
जी हाँ, लेकिन मैं इस चीज़ पे यकीन रखता हूँ जी कि एक तो ये कि pakistan एक परमानेंट ज्योग्राफिकल यूनिट है और ये जो है इसे कोई तोड़ना नहीं चाहता, मेरा इस पर यकीन है। वो बहुत ही कमज़ोर और बहुत ही गुमराह लोग हैं जो ये कहते हैं कि pakistan टूट जाएगा। pakistan नहीं टूटेगा। pakistan दुनिया के नक्शे पर अपना मुकाम बना चुका है और जो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद बिसात बिछी है आलमी Siyasat की, उसमें pakistan का जो वजूद है वो अपनी हैसियत हासिल कर चुका है। अब यह है कि इसके अंदर जो ख़राबियाँ हैं वो तो एक ना एक दिन उसका अंजाम होना है, और अंजाम मेरे नज़दीक ये है कि जब कोई भी एक्सेप्टेड ऑर्डर, जब कोई भी स्टैब्लिश ऑर्डर टूटता है, जो कि टूट रहा है हमारे यहाँ, तो फिर नए ऑर्डर का इमर्ज होना ज़रूरी होता है। तो इस टूट फूट के अमल को जो हमारे यहाँ जो है सोशल ऑर्डर और स्टेट का ऑर्डर, ये दोनों जब इस वक्त टूट फूट का शिकार हैं तो इनकी टूट फूट मुकम्मल होने से पहले नया सोशल ऑर्डर नहीं आएगा। इन लोगों के हाथों से तो बिल्कुल नहीं आएगा जो आज के ज़िम्मेदार हैं।
सही। अब बेसिकली नाजी साहब, आप कह रहे हैं कि the sky is darkest before dawn, मतलब अभी चंद मोमेंट्स ऑफ केओस हमें ज़रूरी होंगे बेहतरी से पहले। आप that is your statement, that is your line, और इन लोगों के थ्रू, इस एस्टैब्लिश्ड ऑर्डर के थ्रू बेहतरी आना आपकी नज़र में बहुत मुश्किल है। Thank you very much for coming sir, शुक्रिया आपने हमें अपना टाइम दिया। व्यूअर्स, आप देख रहे थे Siyasat Mana Hay, आप हमें अपनी राय से आगाह कीजिए, S M H at C N B C Pakistan dot com पर लिख के भेजिए। Thank you very much for watching.